हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका होस्ट Yusuf Jacks. तो जैसा कि आपको याद होगा Redmi Note 5 Pro में नया वर्जन जो आया था अभी लास्ट मई में, वो डाउनग्रेड हो गया था। यानी कि जो आप आए थे ओरियो में, आप उसको पीछे लेके चले जाते अगर आप डाउनग्रेड करते तो। तो मैंने यहाँ पर डाउनग्रेड नहीं किया था, तो मेरा करंट वर्जन जो है वो है 9.5.11 और आप वेट कर रहे होगे कहीं ना कहीं 9.5.13 का। तो 9.5.13 आ गया है। अब अफसोस की बात यह है कि आपके अपडेटर ऐप के अंदर वो नहीं दिख रहा है, तो I am sorry, मैं उसके लिए कुछ नहीं कर सकता, बट मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो। ये देखो MIUI Redmi Note 5 Pro, और यहाँ पे साफ-साफ आपको लिखा हुआ दिख जाएगा। आ, यहाँ पे नहीं दिख रहा है क्या? ये देखो यहाँ पे दिख रहा है वर्जन 9.5.13, ठीक है। ये डाउनलोड हो रहा है। अब डाउनलोडिंग स्पीड मेरी स्लो है तो थोड़ा मैं क्या करूं, लेकिन जल्द ही डाउनलोड हो जाएगा। और ये फाइल 1.6 जी बी की है, तो थोड़ी बड़ी फाइल है और ज़्यादा आपके नेट बहुत ज़्यादा खर्च होने वाले हैं। ओके दोस्तों, तो यहाँ पर जो मेरा फाइल है वो डाउनलोड हो चुका है, ठीक है। तो अब डाउनलोड जो हो गया है, तो अब इसको इंस्टॉल कैसे करना है, तो इसके लिए आपको अपने सेटिंग में जाना है, ठीक है। अबाउट फ़ोन में यहाँ पे आपको जाना है। अबाउट फ़ोन के बाद सिस्टम अपडेट का पहला जो ऑप्शन आता है, अगर आपके फ़ोन में यहाँ पे अपडेट आ रहा है तो बढ़िया है, नहीं आ रहा है तो फिर मैं तरीका बता रहा हूँ। यहाँ ऊपर इसमें आपको थ्री डॉट मेन्यू दिखता है, इस पर क्लिक कीजिए। सॉरी फॉर द फ्लैश. हाँ, उसके बाद यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन है चूज़ अपडेट पैकेज, आप इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद आपको ये फाइल चुनने के लिए बोलेगा, तो आप फिर इसको जाएंगे फाइल मैनेजर पर लेकर के। उसके बाद आप इसको लेके जाएंगे डाउनलोड्स के अंदर, इंटरनल मेमोरी, और मेरा फाइल जो है वो डाउनलोड में जाता है, आपका जहाँ जाता है आप वहाँ जा सकते हो। तो यहाँ पर देखिए आप 3 नंबर में आपको दिखेगा M I U I Redmi Note 5 Pro global version 9.5.13, ठीक है, O E M I F A update. तो इस पर हम क्लिक करेंगे यहाँ, और नीचे आपको एक बटन दिखेगा ओके, इस पर आप क्लिक कर देंगे। उसके बाद आपका फाइल जो है वो एक्सट्रैक्ट होना चालू हो जाएगा, ठीक है। अभी ये गेटिंग इन्फॉर्मेशन लिख रहा है, फिर उसके बाद एक्सट्रैक्टिंग डेटा होगा और फिर फाइल जो है इंस्टॉल होना चालू हो जाएगा। तो जैसा कि आप यहाँ पे देख रहे हैं डिस्क्रिप्टिंग हो रहा है 73%, और बहुत जल्द ये तुरंत बस लगभग 10 से 15 सेकंड के अंदर में ये आपका डिस्क्रिप्ट हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे स्क्रीन पे अब आपको आगे की प्रोसेस दिख रही होगी, your device will reboot automatically version 9.5.13, ठीक है, ग्लोबल लिखा हुआ है। तो अब समझ गए कि इंडिया में क्या वर्ल्ड वाइड आप कहीं से भी इसको इंस्टॉल कर सकते हो। तो रिबूट एंड अपडेट पे आप क्लिक करेंगे, उसके बाद ये चला गया डाउनलोडिंग प्रोसेस में। ओके दोस्तों, तो विद इन अ मिनट अपडेट जो है वो इंस्टॉल हो गया है 1947, और यहाँ पर ब्राइटनेस थोड़ी कम हो गई है, पहले मैं ब्राइटनेस बढ़ा देता हूँ। ओके, तो हमारा फ़ोन जो है वो अपडेट हो गया है।
अब मैं आपको अबाउट में लेके चलता हूँ और दिखाता हूँ कि यहाँ पे क्या हुआ है, ठीक है। तो एंड्रॉयड वर्जन 8.1 यानी कि ओरियो हमें फिर से मिल गया है। और यहाँ पर आप जैसा कि देखेंगे रेडमी का यहाँ पे MIUI version जो है वो देखिए 9.5.13 दिख रहा है। और सिक्योरिटी पैच भी मैं आपको दिखा देता हूँ कि सिक्योरिटी पैच जो है वो कब का, तो देखिए सिक्योरिटी पैच जो है वो भी मई का मिल गया है, यहाँ पर 1 मई का यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है, शायद दिख गया होगा। अब इसके बाद क्या-क्या फिक्स हुआ है तो उसके लिए मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। फिलहाल बस मैं कैमरा के कुछ इश्यूज़ दिखा देता हूं जो पहले थे। तो जैसे कि पहले आप पोर्ट्रेट मोड पे जाते थे तो portrait mode make sure your object, हाँ, तो पोर्ट्रेट मोड में क्या होता था कि टू एक्स जूम हो रहा था, ठीक है, तो वो जूम को उन्होंने फिक्स किया था एक हद तक। लेकिन अगर आप कोई भी फ़िल्टर ऊपर से चुनते थे, आ, हाँ, कोई भी फ़िल्टर अगर आप ऊपर से चुनते थे तो फ़िल्टर चुनने के बाद ऑटोमेटिकली टू एक्स जूम हो जाता था, तो वो अभी मुझे होता हुआ नहीं दिख रहा है। तो ये एक चीज़ कहीं ना कहीं अच्छी हुई है। चार्जिंग का क्या मैटर है, जो चार्जिंग का डिक्रीज़ हो गया था चार्जिंग स्पीड, तो वो तो देखने में मुझे बहुत टाइम लगेगा, तो इस पर मैं जल्द ही एक और वीडियो बनाऊंगा। और तो कुछ इसमें बचा नहीं है जो मैं आपको दिखा सकूं। और बाकी डुअल फोर जी, तो डुअल फोर जी भी मैं चेक करके रखूँगा। डुअल फोर जी हमें दोबारा से ज़रूर मिल गया होगा यहाँ पर सिम कार्ड मैनेजर में, और यहाँ हाँ, तो डुअल फोर जी यहाँ पे आपको देखने को मिल गया है। लेकिन अभी वर्क कर रहा है या नहीं इसके लिए मुझे दो जियो सिम लगाने होंगे, तो मैं लगा के चेक करके आपको अगली वीडियो में ज़रूर से बताऊंगा। तब तक के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप उस वीडियो को सबसे पहले देख सकें, और नोटिफिकेशन बेल ज़रूर से दबाइएगा।